जी माइडिया योट्यू फैमडी जैसा कि आज आप तेरे हाथ में देख रहे हैं कुछ लीव ट्राय लीव और जड़ी बूटियां से पड़ी आपको नज़र आ रहे होंगी तो माई डिया यूट्यूब फैमिली ये एक जादूई किसम की जड़ी बूती है मैं आपसे शेयर करूंगी लेकिन उससे पहले मैं आपसे छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है आप मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइक माई डिया यूट्यूब फैमिली, हमारा मकसद आपसे जो मेरे पास नॉलेज होती है मैं आपके साथ शेयर करती है, आज भी मुझे ये लीव और ये जड़ी बूती का ही नजर आई, तो मैं आते हुए ले आई, तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ, जी माई डिया यू किसी को डाइबिटीज हो, और कोई मेटाबॉलिसम को बढ़ाना चाहता हो, अपने कलस्ट्रॉल लेवल को ठीक करना चाहता हो, इसके साथ साथ किसी को बीपी का प्रॉब्लम हो, और बोड़ी में मजूद जो है, अपने बलड को या इनके हून को साफ करने की सलाहित रखने वाली इस बूटी जिसको हम लोग कहते हैं गलोए, गलोए, यह गलोए है, आई गलोए के पत्ते जो होते हैं, जैसा कि यह मैंने आप से पहले लीव, अब यह बिचारे ड्राइ हो गए हैं तो प्लीज आप, गर्मी बहुत जाद है, दूसरा यह है कि यह जो लीव हैं, इनक हमाए खून में शकर की सता को कम करने भी मदद देते हैं, गलोए के जो पत्तों में जो इसमें यह होता है कि यह हमारे शुगर की सता को कंट्रोल रखता है, इसके इलावा यह हमारे खून में जो शकर हो, उसकी सता को, सौरी, कम करने में यह मदद देता है, इस गलोए के जो तो उसके लिए अगर हम इस गलोई की जी जो बूटी है इसका अगर हम लोग कावा बना के पियें और अपसर लोग जो हैं इसका जूस बना के इस्तमाल करते हैं इन पत्तों का और जिसके मैंने फाइदे आप से पहले बयान किये इसके इलावा खाने को यह फौरी तोर पर हज करेंगा और शूगर होने की जो बहुत बड़ी बचा है इसके इलावा मैंने जैसे कि आप से पहले का आया कि शूगर वाले प्रिशों उनके लिए तो यह बूटी किसी नेमत से कम नहीं है गलोई के पत्तों को इस्तमाल करें और इसके इस्तमाल से आपको बहुत सारे फाइ